कहते हैं दुनिया गोल है और इस गोल दुनिया में एक चीज़ ऐसी है जो एक से दूसरे इंसान तक गोल गोल घूमती रहती है। एक ऐसी चीज़ जिस पे दुनिया डिपेंडेंट है, एक ऐसी चीज़ जिस पे लोग डिपेंडेंट है, एक ऐसी चीज़ जिसने बदल कर रख दी पूरी दुनिया को, money. हम सब सोचते हैं कि क्या होता अगर हमारे पास फ़ोन ना होता, बिजली ना होती, पानी ना होता, इंटरनेट ना होता। लेकिन क्या आपने कभी सोचा है कि क्या होता अगर हमारे पास पैसा ही नहीं होता? peso ke bina duniya kesi hoti? What if money didn't existed? आज के वक्त पैसों के बिना लाइफ इमेजिन नहीं किया जा सकता, बट स्टिल अगर पैसा ना होता तो हम सब लोग, हमारी सोसाइटी एक बेटर पोजीशन पे होती। तो सबसे पहले ये जान लेते हैं कि अगर पैसा ना होता तो एक्चुअल में क्या होता। If money didn't existed, number one, world would become stress free. जी हाँ, अगर पैसा नाम की कोई चीज़ नहीं होती तो लोग वो काम नहीं करते जिसके लिए उन्हें पैसे मिले। लोग वो काम करना चुनते जिनमें उनकी स्ट्रेंथ हो, जिससे वो सोसाइटी में अपना नाम बना सके। Number two, people would perform according to their interest. आज के वक्त दुनिया में लोगों को वही काम करना पड़ता है जो उनकी सोसाइटी उनसे चाहती है, जो उनकी सोसाइटी दोहराती है। जैसे कि प्रेशर में आके उन्हें इंजीनियरिंग और डॉक्टरिंग में ही फंसना पड़ता है, which we called peer pressure. और अगर पैसा ना होता तो लोग वो काम करते, वो करियर ऑप्शंस चुनते जिनमें उनकी रुचि हो। Number three, quality of education will be available. Normally, education involves telling our kids how to find a job that makes decent money. आजकल एजुकेशन वर्थलेस बनती जा रही है। आजकल लोग पढ़ते भी पैसों के लिए है और पढ़ाते भी पैसों के लिए है। But in a world without money, education को लोग नॉलेज के तौर पे ग्रांट करते, एजुकेशन को लोग एक अच्छा इंसान बनने के लिए ग्रांट करते। Number four, family time. लोग आजकल पैसों के लिए इतने ज़्यादा बिजी हो गए हैं कि लोगों के पास अपने फैमिली के लिए टाइम ही नहीं है। तो अगर पैसा ना होता तो लोग अपने फैमिली के साथ भी काफ़ी टाइम स्पेंड करते। And the last but not the least, number five, corruption नहीं होता। कोई भेदभाव नहीं होता, कोई अमीर कोई गरीब नहीं होता, कोई मिलियनर कोई बिलियनर नहीं होता। और हमारी गवर्नमेंट हमारी सोसाइटी के ग्रोथ के लिए काम करती और इसी वजह से हमारा कंट्री बहुत ही आगे बढ़ता।
मतलब इन शॉर्ट peso ke bina duniya में शांति होती। लेकिन इसका एक अल्टरनेटिव सोल्यूशन भी होता। अगर money का कॉन्सेप्ट हट जाए तो Barter System का कॉन्सेप्ट फिर से चालू हो जाएगा। और जिनको Barter System का मतलब नहीं पता उनके लिए मैं ये बता दूं कि ये किंग्स के टाइम की एक सिस्टम थी जिसमें एक्सचेंज के तौर पे लोग सामान लेते थे। मतलब फॉर एग्जांपल अगर रोहन के खेत में अच्छी मूली उगती है और सोहन के खेत में अच्छी चावल की फसल है तो वो दोनों उन चीज़ों को एक्सचेंज करके सामान ले सकते थे। लेकिन ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में Barter System कुछ इस तरह से चलता, चार सौ बस्ते राइस के जगह एक आईफोन, एक आईफोन और एक किडनी का एक्सचेंज, चार गोभी और एक सोडे के ग्लास का एक्सचेंज, एक गोल्ड नेकलेस के जगह छह सौ किलो आटे। ये सुनने में काफ़ी इलॉजिकल है, राइट? अब हर चीज़ का कुछ ना कुछ हिस्ट्री और ओरिजिन ज़रूर होता है। वैसे ही एक शॉर्ट फॉर्म में जानते हैं money के हिस्ट्री को। तो पहले के ज़माने में commodity money और Barter System फॉलो होता था, लेकिन धीरे धीरे लोगों को Barter System से प्रॉब्लम्स आने लगी, क्योंकि Barter System में किसी भी चीज़ का वैल्यू फिक्स नहीं होता था और Barter System के हिसाब से किसी को किसी चीज़ के लिए हद से ज़्यादा वैल्यू मिलती थी और किसी को हद से ज़्यादा कम। फॉर एग्जाम्पल रोहन के पास चार बफेलोज है और सोहन के पास चार बस्ते आटे, तो अगर ये दोनों इन चीज़ों को एक्सचेंज करेंगे तो ऑफकोर्स इसमें सोहन का फ़ायदा होगा, क्योंकि चार बफेलोज का वैल्यू उन चार बस्ते आटे से ऑफकोर्स काफ़ी ज़्यादा होगा। और फिर ओरिजिन हुआ मेसोपोटामियन शेकल का। ये थी दुनिया की first known form of currency, जो कि पाँच हज़ार साल पहले इमर्ज हुई थी और ये एक मेटेलिक currency थी। लेकिन आगे जाकर लोगों को इतने भारी भरकम मेटेलिक money को ट्रांजैक्शन के लिए यूज़ करने में दिक्कत आने लगी और फिर इन्वेंट किया गया पेपर money, जिसको पहली बार चाइना में यूज़ किया गया था। और फिर लोग बैंक में जाके मेटलिक money के साथ इसे एक्सचेंज करने लगे। फिर धीरे धीरे गवर्नमेंट बनी और उन्होंने पैसों को छापने का रेट काफ़ी ज़्यादा बढ़ा दिया, जिसके वजह से हुआ इन्फ्लेशन, यानी बढ़ती money के साथ चीज़ों का दाम भी बढ़ने लगा। इसके वजह से मजबूरन गवर्नमेंट को पैसों को छापना कम करना पड़ा, जिसके वजह से एक और नई प्रॉब्लम हुई जो कि थी डिफ्लेशन, यानी कम money के साथ चीज़ों का दाम भी कमने लगा। और इसके बाद गवर्नमेंट को फिर से काफ़ी पैसे छापने पड़े और ऐसे ही धीरे धीरे करके पूरी दुनिया में पैसे फैल गए। आप एक बार सोच के देखिए, अगर पैसों का टुकड़ा बस एक कागज़ का टुकड़ा है तो हम इससे सब कुछ कैसे खरीद सकते हैं, क्योंकि हमें बस ये यकीन है कि हमें इसके बदले कुछ मिलेगा। अराउंड नाइनटीन एटी में नई तरह की money, डिजिटल money सामने आई, जिसमें हैकिंग काफ़ी ज़्यादा कॉमन हो गई। दो हज़ार नौ में cryptocurrency और bitcoin का इन्वेंशन हुआ। bitcoin को Satoshi Nakamoto ने बनाया था। ये कोई इंसान नहीं थे, ये वो लोग थे जिन्होंने bitcoin को बनाया था। bitcoin में कोई गवर्नमेंटल रूल्स नहीं है और ये एक इलीगल ट्रांजैक्शन है जिसमें क्राइम्स होने का चांसेस बहुत ही ज़्यादा होता है। अब इस क्राइम्स में नुकसान किसका होता है?
इसके साथ ही एक नई टेक्नोलॉजी, the blockchain technology को बनाया गया। इसमें आपके सारे ट्रांजैक्शन डाटा को स्टोर किया जा सकता था। एक इंटरेस्टिंग सा डाटा सुनिए। दो हज़ार नौ में जब bitcoin इन्वेंट हुआ तब वन bitcoin की वैल्यू थी ज़ीरो डॉलर्स। दो साल बाद दो हज़ार ग्यारह में वन bitcoin की वैल्यू थी सिर्फ एक dollar और दो हज़ार बाईस में वन bitcoin की वैल्यू हो गई around sixteen thousand seven hundred seventy seven point something dollars. तो bitcoin बस एक स्कैम है या अमीर बनने का रास्ता, आप ही बताइए। कुछ हज़ारों सालों में हम सोने चांदी से एक ऐसे पैसे में आ गए जो हमें दिखता ही नहीं है। हमने इस पैसे को अपने फ़ायदे के लिए बनाया था, पर शायद हमें इसका नुकसान ही हो रहा है। हम पूरी साल लगन से मेहनत करते हैं, क्या बस एक कागज़ के टुकड़े को कमाने के लिए या बस एक नंबर्स के लिए जो हमारी स्क्रीन पे हमें दिखे। Of course, money is a part of our life, but remember, the more you learn, the more you earn.